नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मंगल राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 26 August 2024 दोपहर तीन बजकर के पैंतीस मिनट पर भूमिपुत्र अपनी वर्तमान वृषभ राशि को छोड़कर युवराज की साधारण राशि mithun rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां की वो 20 अक्टूबर 2024 की दोपहर तक रहेंगे और इसके पश्चात अपनी नीच राशि कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। प्रिय दर्शकों, मंगल जब भी अपने शत्रु की राशि में होते हैं तो विशेष श्रेष्ठ प्रभाव देने वाले, विशेष ऊर्जा उत्पन्न करने वाले बन जाते हैं। बुध मंगल के शत्रु ग्रह हैं। मंगल जो कि हमारे जीवन में शक्ति और साहस का प्रतीक है। मंगल हमारे करियर, स्वास्थ्य तो वहीं हमारे प्रेम संबंध पर अपना गह-, गहरा प्रभाव डालते हैं। मंगल जब mithun rashi में गोचर करेंगे तो इनके प्रभाव से हमारे जीवन के कई पहलुओं में बदलाव आएगा। आइए जान लेते हैं मंगल का यह गोचर हमारी राशि को किस तरह से प्रभावित करने वाला है, मंगल हमें किस तरह की ऊर्जा और प्रेरणा देने वाले हैं। प्रिय दर्शकों, मंगल के गोचर की जब चर्चा आपके सम्मुख आती है, विशेषकर मेरे द्वारा जब ये परिवर्तित होते हैं, तो मैं सदैव कहा करता हूं, मैं इनके गोचर की चर्चा आपके सम्मुख बृहत रूप से लेकर के उपस्थित होता हूं। कारण कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, और जो पुरुषार्थी हैं, जो कर्म में विश्वास करने वाले हैं, उनके लिए मंगल के गोचर को समझना और बृहत रूप से समझना अत्यंत आवश्यक है। एक और बात प्रिय दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं, मंगल के गोचर की जब भी मैं चर्चा करता था, आपके सम्मुख बोर्ड पर मंगल के चार्ट को बना करके किस राशि में है और कैसा प्रभाव आपके लिए दे रहे हैं, इसकी चर्चा करता था। लेकिन बोर्ड की जगह मैं स्क्रीन पर इस चार्ट के माध्यम से, जो कि mesh rashi के लिए जब आएगी तो मंगल की दृष्टि के इत्यादि के माध्यम से आपको समझाने का प्रयत्न करूंगा। आप ऐसे भी समझ सकते हैं, यदि आप मेरे पुराने दर्शक हैं तो आपको ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है कि मंगल की दृष्टि कहाँ कहाँ पड़ेगी। इतना तो आप जानते हैं कि मंगल की तीन दृष्टियां हैं और तीनों दृष्टियों का प्रभाव कैसा होगा ये आपको मैं बता देता हूं। एक और बात आपको मैं बता दूं, प्रिय दर्शकों, आज छह राशियों की चर्चा है, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या। इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर कैसा रहने वाला है, कौन सी राशियां हैं जिनके जीवन में मंगल मंगल करेंगे और कौन सी राशियां हैं जिनके जीवन में मंगल अमंगल करने वाले हैं, इसे हम जानेंगे। प्रिय दर्शकों, मंगल नीचाभिलाषी हो गए हैं। क्यों? क्योंकि वो कर्क राशि की ओर बढ़ रहे हैं, तो मिथुन में वो नीचा भिलाषी नीच की ओर बढ़ते दिखाई पड़ रहे हैं। अब यहां एक बात और आपको और बता देना चाहता हूं, इस गोचर काल के दौरान मंगल और शनि का नवम पंचम योग, तो वहीं राहु के साथ मंगल का केंद्र संबंध बनेगा, इसका भी प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। तो आइए चर्चा प्रारंभ करते हैं। सबसे पहली जो राशि है वो मेष है। एक और बात आपको बता दूं जो प्रारंभ में ही आप समझ लीजिए, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। अगर आप अपने चंद्र राशि को नहीं जानते तो फिर अपने नाम राशि, और अगर आप व्यापारी हैं, चंद्र राशि को जानते हैं, तब भी आपको अपने नाम राशि को भी एक बार अवश्य सुन लेना चाहिए। mesh rashi के जातकों के लिए मंगल का जो यह गोचर है, जो कि मिथुन में होने जा रहा है, आपकी राशि से तीसरे भाव में होने जा रहा है। अब सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि मंगल की तीन दृष्टियां हैं, तो यहां से बैठे मंगल कहां कहां देखेंगे, तो यहां से उनकी चौथी दृष्टि पड़ेगी षष्ठ भाव पर, यहां से उनकी सातवीं दृष्टि पड़ेगी नवम भाव पर, भाग्य भाव पर, और यहां से इनकी आठवीं दृष्टि पड़ेगी आपके कर्म भाव पर। सीधा सा मतलब है कि यह गोचर आपके लिए बहुत ही अद्भुत जबरदस्त होने वाला है। यह समय है आपके आत्मसंयम का, यह समय है आपके कौशल का, यह समय है आपके अपने व्यक्तिगत प्रयासों से अपने आप को और मजबूत बनाने का, यह समय है योजना बना करके उस योजना को वास्तविकता में बदलने का। कार्यक्षेत्र में आपकी सृजनात्मक जो शक्ति है, जो निर्णय लेने की क्षमता है, उसको हर जगह सराहा जाएगा। कार्यस्थल पर आपकी बातों को, आपके विचारों को महत्व दिया जाएगा। नौकरी में चाहे वो प्रमोशन की बात हो, वेतन वृद्धि की बात हो, ये सब कुछ होने जा रहा है। एक बात ध्यान रखिए, जो भी काम करिए टीम वर्क के साथ करिए तो और ज्यादा फायदा आपको होगा। ये बात तय है कि आपकी भागीदारी ही सर्वश्रेष्ठ मानी जाएगी। वहां पर आपके नवीन विचार, आपकी योजनाएं हर तरह से लाभकारी सिद्ध होंगी।
बस प्रयास करते चले जाइए। आपके लिए आपका सबसे बड़ा मददगार आप खुद सिद्ध होने वाले हैं। तो वहीं यह ऐसा अवसर है जो आपको लाभ ही लाभ देगा। विद्यार्थियों को विशेष सफलता मिलेगी। हर तरह के अध्ययन के लिए आप अपने विचारों में भी बदलाव ला सकते हैं। परिवर्तन का समय है। आपकी तर्क शक्ति और ज्यादा जागृत हो जाने वाली है। आपकी गणना की शक्ति और ज्यादा जबरदस्त होने वाली है। आपका प्रदर्शन हर जगह जबरदस्त होगा। दाम्पत्य जीवन और ज्यादा सुखद, संबंध और गहरे होंगे और अधिक सारगर्भित होंगे। संवाद शैली आपकी और मजबूत हो जाएगी। यूं समझ लीजिए कि अपने विरोधी को बस एक बार घुड़की देनी है और वो शांत हो जाएगा। बस यह समय आपका है। आप जहां भी कदम उठाइए, जहां भी कदम रखिए, सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध में भी बहुत बढ़िया रहने वाला है। यानी कुल मिलाकर के यह गोचर बहुत बढ़िया है। जीवन साथी हो, प्रेमी हो, इनके साथ मौज मस्ती और आनंदपूर्ण जीवन, क्योंकि मंगल कौन है? मंगल ऊर्जा है। हाँ, ये संभव है कि अपनी ऊर्जा का अधिक इस्तेमाल करने के कारण आपको थोड़ी थकावट महसूस हो सकती है, बाकी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। हनुमान जी की आराधना करिएगा, हनुमान चालीसा का पाठ करिए और मंगलवार के दिन मसूर की दाल का दान करें तो और ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। बात यदि वृषभ की करें तो वृषभ के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है, आइए इस विषय पर हम चर्चा कर लें। वृषभ राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर जो कि आपकी राशि से दूसरे भाव में होने जा रहा है। अब यहां ध्यान से सुनिए और समझ लीजिए। मंगल आपके लिए सप्तम और द्वादश के स्वामी होकर के द्वितीय भाव में गोचर करने जा रहे हैं। अब दूसरा भाव किस चीज का है? दूसरा भाव अचल संपत्ति का है, आपकी वाणी का है, आपके खान पान का विचार यहां से होता है, आपके कुटुंबी जनों का है, आंखों का विचार भी यहीं से होता है। अब आपको मैं बता दूं कि मंगल जो कि दूसरे भाव में गोचर करेंगे शनि से, इनका संबंध नवम पंचम का होगा, तो वहीं राहु से इनका जो संबंध है वो केंद्र का होगा। जरा सावधानी बरतनी होगी आपको। वृषभ राशि के जातकों को सावधानी बरतनी होगी। मंगल की तीन दृष्टियां हैं। पहले तो ये जान लीजिए, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं, और यदि आप व्यापारी हैं तो अपने नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल को अवश्य सुन लीजिएगा। आर्थिक मामलों में आपको उतार चढ़ाव देखना होगा। एक और बात, चूंकि मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं, कहां कहां इनकी दृष्टि पड़ेगी, तो मंगल की जो चौथी दृष्टि पड़ेगी वो आपके संतान भाव पर होगी। सातवीं जो दृष्टि पड़ेगी वो आपके अष्टम भाव, आयु भाव और मृत्यु भाव पर, और आपकी मंगल की जो आठवीं दृष्टि है वो आपके भाग्य भाव पर होगी। तो मैं इसको कुछ मामलों में मिला जुला भी कहूंगा, कुछ अच्छा भी है, लेकिन कई मामलों में आपको पहले तो उतार चढ़ाव देखना पड़ेगा। खर्च पर आपको बड़ा नियंत्रण रखना होगा, क्योंकि व्यर्थ के व्यय के कारण संभव है कि आर्थिक स्थिति आपकी डगमगा जाए। आवश्यकता से अधिक बोलना संभव है कि आपके अपनों को भी आपके खिलाफ कर देगा। तो अपनी वाणी का प्रयोग ऐसा करिएगा जो चुभने वाली न हो। कार्यक्षेत्र में भी देखें तो तनाव और विवाद की स्थिति उत्पन्न होगी, परंतु मैंने क्या कहा कि भाग्य पर भी मंगल की दृष्टि है, आठवीं दृष्टि, फलतः अंततोगत्वा परिस्थिति आपके पक्ष में होगी। पर एक बात और ध्यान में आपको रखना है, जो भी काम करिए पूरे पूरे समर्पण के साथ करिए। जो आपके वरिष्ठ हैं, जो आपके सहकर्मी हैं, उनका पूरा ख्याल रखिए, उनके साथ पूरा उनका सम्मान करिए। और सबसे जरूरी बात, चाहे नौकरी में हो या व्यापार में, स्थिरता बनाए रखिए। विचारशील होकर के और जब आप काम करेंगे, केवल अपना ही हित हो जाए ये सोचकर काम करेंगे तो नुकसान होगा। सबका हित देखते हुए और योजनाबद्ध ढंग से काम करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। खर्च पर नियंत्रण रखिएगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो शिक्षा आपकी प्रभावित होते दिखाई पड़ रही है। अतिरिक्त प्रयास की आवश्यकता है, मन इधर उधर भटकेगा। हालांकि फिर भी मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए मैं बढ़िया कहूंगा, एकाग्र होकर के पढ़िए। दाम्पत्य जीवन में मामूली मतभेद की स्थिति है। जीवन साथी के साथ सामंजस्य बिठा पाने में परेशानी आएगी। संभव है जीवन साथी की वाणी में भी कड़वाहट उत्पन्न हो जाए। तो वहीं प्रेम संबंध में भी संचार समस्या उत्पन्न होने वाली है। कहने का तात्पर्य यह है कि ये संचार भी कुछ ऐसा है, आज के समय में फोन के जमाने में संचार में कहीं कोई कमी नहीं होती, पर सुनना और समझना इन दोनों में जरा भेद उत्पन्न होने वाला है। कहेंगे कुछ, सामने वाला समझेगा कुछ, अर्थ निकालेगा कुछ और परिणाम निकलेगा कुछ। दांत से संबंधित समस्या दिखाई पड़ रही है, नियमित चेक कराना होगा और अपने स्वास्थ्य का जांच लगातार आपको करते रहना है। लाल चंदन का तिलक हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी को लगाइए, हनुमान जी के चरणों में लगाइए और फिर इसके पश्चात अपने माथे पर लगा लीजिए, इससे आपको जरूर राहत मिलेगा। लेकिन मैं फिर दोहरा दूं, सावधानी जरूरी है। यह गोचर बहुत अच्छा नहीं है आपके लिए। मिथुन के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर की यदि हम चर्चा करें तो मंगल कहां पर गोचर कर रहे हैं, तो आपकी राशि पर। अब देखा जाए तो मंगल लाभपति और षष्ठपति बनकर के आपकी राशि पर गोचर कर रहे हैं। देखिए, मंगल शत्रु राशि में बैठकर के अच्छा प्रभाव देते हैं, ये आपके लिए लाभप्रद स्थिति उत्पन्न करेंगे, लेकिन कई तरह की परेशानियां भी आपके लिए आएंगी। क्यों? क्योंकि मंगल छठवें भाव के स्वामी हैं आपके लिए, आपकी राशि से छठे के स्वामी हैं और छठे से छठा लाभ भाव भी रोग को प्रदर्शित करता है, तो इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा। अब मंगल के पास दृष्टियां तीन हैं, जहां ये बैठे हैं वहां से चौथी यानी आपके सुख भाव को, आपके सप्तम दाम्पत्य को और आपके अष्टम आयु और मृत्यु भाव को ये देखेंगे। एक दूसरा, पहले तो ये जान लीजिए कि यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं, यानी आपकी जो चंद्र राशि है उसके आधार पर तो आप इस राशिफल को देखिए ही। अगर आप व्यापारी हैं तो अपने नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल को अवश्य देख लीजिएगा। अब समझिए, असल में मंगल का यह गोचर कई मामलों में तो अच्छा होना चाहिए, क्योंकि मंगल जब शत्रु राशि में अच्छा फल देते हैं तो आपके लिए अच्छा ही होगा।
परंतु ऊर्जा, ये जो आपकी ऊर्जा है उसका सही से इस्तेमाल हो तब, आत्मसंयम के साथ आप काम करें तब। मंगल के इस गोचर से आपका व्यक्तिगत जीवन बहुत ज्यादा अस्थिर हो सकता है। हालांकि एक बात बता दूं कि पेशेवर जीवन में आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल होंगे। कार्यक्षेत्र में एकाध ऐसी परिस्थितियां भी उत्पन्न होंगी, कुछ ऐसी चुनौतियां भी आपके सम्मुख उत्पन्न होंगी जो आपको परेशान करें, परंतु इन चुनौतियों को अवसर समझ करके आप अपने आप को और विकसित करेंगे। इससे आपके नेतृत्व क्षमता, आपके निर्णय लेने की क्षमता में और ज्यादा विकास होगा। खुद को साबित करने का, खुद को सिद्ध करने का ये अच्छा समय है। याद रखिए कि परिस्थितियों के विरुद्ध जाकर जहां और लोग धारा के साथ जाने की सोचेंगे, वहां धारा के विरुद्ध जाकर के योजनाबद्ध ढंग से अपनी ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करते हुए अगर आपने निर्णय लिया तो यह गोचर आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आपके विचार की सराहना, आपके नेटवर्किंग समझदारी की सराहना, नेटवर्किंग समझदारी के माध्यम से आप ऐसे जगहों से भी लाभ उत्पन्न कर सकते हैं जहां से कोई और न सोच पा रहा हो। तो अब समझिए, ये सब कुछ आपके हाथ में है। जहां परेशानियां दिखाई पड़ रही हैं वहां से आप लाभ भी उत्पन्न कर सकते हैं, क्योंकि ये बात तो तय है कि कार्यों में बाधाएं आएंगी, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां आएंगी। अब निर्णय आपको लेना है कि इन परेशानियों में फंस करके रुक जाएंगे या और ज्यादा हिम्मत और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ेंगे। आपकी क्षमता पर निर्भर करता है सब। बाकी प्रतियोगी परीक्षाओं के परीक्षा के विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है समय। जितना हो सके कड़ी मेहनत करिए और पूर्ण समर्पण के साथ बहुत अच्छा परिणाम निकल करके आएगा। दाम्पत्य जीवन में आपसी आपकी समझ से ही प्यार बढ़ सकेगा, क्योंकि दाम्पत्य जीवन में परेशानी फाइनल है कि होगी। अभी तो आपके ऊपर है कि आप आपसी समझ कितना रखते हैं। अभी आपके ऊपर है कि इस ऊर्जा को लड़ाई में व्यर्थ कराएं या इस ऊर्जा से एक दाम्पत्य जीवन और खुशियों को बढ़ा लें। सब कुछ निर्भर करता है। देखिए, ऊर्जा वही है, उसी ऊर्जा से लड़ाई होती है और उसी ऊर्जा से प्रेम बढ़ेगा, सकारात्मकता बढ़ेगी, रोमांस बढ़ेगा, भावनात्मक संबंधों में गहराई आएगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, वो मैं पहले कह चुका हूं। स्वास्थ्य को लेकर के तकलीफ है, तनाव भी हो सकता है, तनाव की स्थिति भी दिखाई पड़ रही है। आपको नित्य व्यायाम इत्यादि करना होगा, हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करना होगा, इससे आपको जरूर लाभ होगा। बात कर्क की कर लेते हैं। मंगल का यह गोचर आपकी राशि से बारहवें में होने जा रहा है। सबसे पहले बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं। यदि आप व्यापारी हैं तो प्रयत्नतः अपने नाम राशि के आधार पर भी, जो आपके नाम की राशि है उसके आधार पर भी जो राशिफल मैं आपको बताऊंगा उसे भी सुन लीजिएगा।
कर्क राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर बारहवें में है। अब देखा जाए तो मंगल आपके लिए सर्वाधिक कारक बनकर के पंचम और दसम के स्वामी बनकर के बारहवें में गोचर करने जा रहे हैं। अब देखा जाए तो बारहवें में इनका गोचर आपको मानसिक अशांति की ओर ले जाएगा, आपके आर्थिक स्थिति को प्रभावित करेगा। खर्च के अत्यधिक बढ़ जाने के कारण मानसिक तनाव बढ़ता दिखाई पड़ रहा है। स्वास्थ्य पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, अन्यथा कार्यक्षेत्र में भी यदि देखें आप तो इसका दुष्प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तनाव के चलते, मानसिक तनाव के चलते आपका कार्य वक्त पर पूरा नहीं होगा, फलतः कार्यभार बढ़ता चला जाएगा, यानी फाइलें बढ़ेंगी, समय पर उसको आप पूरा नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले ये जान लीजिए, मंगल तीन दृष्टि रखते हैं, तो जहां ये बैठे हैं अपनी तीसरी दृष्टि डालेंगे आपके पुरुषार्थ पर, छठवीं सातवीं दृष्टि षष्ठ पर और आठवीं दृष्टि आपके दाम्पत्य पर। तो सातवीं दृष्टि जो षष्ठ पर और चौथी दृष्टि जो आपके तीसरे पर डालेंगे, यहां से कुछ फायदा भी है आपके लिए। फायदा यह है कि जितना आप अत्यधिक पुरुषार्थ करेंगे, जितना आप अत्यधिक संघर्ष करेंगे, उतना आपको फायदा मिलेगा। पर कहीं ना कहीं गृह कलह की स्थिति है, हो सकता है इसको लेकर के आप मानसिक तनाव पाल लें और इसी मानसिक तनाव का परिणाम कि आपका काम वक्त पर नहीं हो पाएगा। फलतः जो आपके आलोचक हैं, जो आपके प्रतिस्पर्धी हैं, वो सब आपसे आगे निकल जाएंगे। हो सकता है इसके चलते आपको डांट भी सुननी पड़े। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो हो सकता है कि आपके जो उच्चाधिकारी हैं उनका आपके ऊपर प्रेशर हो, उनके कोप का भाजन आपको बनना पड़ जाए। कर्क राशि को ढैया भी चल रही है, तो थोड़ी सावधानी तो जरूरी है आपके लिए। देखा जाए तो इस समय शनि आपकी राशि से अष्टम में चल रहे हैं और राहु नवम में, तो राहु के नवम में होने से फायदा है, पर अष्टम का शनि जो ढैया उत्पन्न किए हुए हैं, इसके चलते मानसिक परेशानी आपकी बढ़ेगी। फलतः संभव है कि जो आपके शत्रु हैं, प्रतिस्पर्धी प्रतिस्पर्धा करने वाले हैं, वो आपको नीचे कर देंगे। बहुत योजनाबद्ध ढंग तरीके से आपको काम करना होगा। व्यापारी वर्ग भी बड़ा सचेत होकर के काम करे। विदेश से जुड़कर के काम कर रहे हैं तो यहां लाभ तो है, पर यह बहुत ध्यान रखना है, आकस्मिक अनचाहा नुकसान, पैसा कहीं फंस जाना, ऐसी स्थिति भी उत्पन्न होगी। तो आंख बंद किया और कहीं पैसा लगा दिया, नहीं, ये गलती मत करिएगा। आंख बंद करके पैसा कहीं लगा, नहीं लगाना है, खर्च पर अपने नियंत्रण रखिएगा। बाकी जो भी काम है, विशेष करके आर्थिक काम है, उसको पूरी तरह से पुनर्विचार करके और तभी कदम उठाना है। शिक्षा में बाधा दिखाई पड़ रही है, ध्यान की कमी के कारण एकाग्रता आपकी कम होगी, अतिरिक्त प्रयास करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में भी तनाव कहीं ना कहीं रहेगा, यही तनाव आपके कार्यक्षेत्र पर भी असर डालने वाला है। तो वहीं प्रेमी के साथ बेहतर संबंध न, संवाद न हो पाने के कारण संबंध पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, तनाव या दूरी की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो प्रयास करिए कि चाहे वो प्रेमी हो, जीवन साथी हो, इनके साथ संबंध को सुधारिए, इनके साथ अधिक से अधिक समय व्यतीत करने का प्रयत्न करिए। और सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो आपको अपने खुद के स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा, क्योंकि ये जो तनाव की सारी स्थितियां उत्पन्न हो रही हैं उसका सबसे बड़ा दुष्प्रभाव तो आप ही के ऊपर पड़ने वाला है। और उसका सबसे बड़ा दुष्प्रभाव यही है, अनिद्रा, चिंता, नींद की कमी, मन कहीं किसी काम में नहीं लगेगा, फिर हानि होगी।
देखिए, सभी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। एक कड़ी गड़बड़ हुई तो सारी कड़ियां बिखरने लगेंगी। ढैया चलने के कारण आप मानसिक रूप से कहीं ना कहीं परेशान हैं। सो आपको बहुत सजग रहना चाहिए, बहुत सचेत रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए और शांति के साथ इस समय को व्यतीत करना चाहिए। कुल मिलाकर के कर्क के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर से मुझे कोई विशेष लाभ की स्थिति दिखाई नहीं पड़ रही। आप अगर अपने काम को वक्त पर पूरा कर लें, काम का बोझ इतना बढ़ न जाने दें जिससे आप किसी मुसीबत में पड़ जाएं, तो भी मैं इसके लिए आपके लिए बहुत अच्छा समझता हूं। एक और बात, किसी भी तरह के कानूनी पचड़े में मत फंसिएगा, क्योंकि यहां भी आपके धन की हानि दिखाई पड़ रही है। तो किसी भी प्रकार के कानूनी पचड़े में न फंसना भी आपके लिए बेहद आवश्यक है। हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, गुड़ और चने का भोग हनुमान जी को लगाइए। ओम अम अंगारकाय नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए बेहद लाभप्रद सिद्ध होगा और इस मंत्र के जप से भी आपका काम बनेगा। तो आप ये मंत्र जपिए, इससे कहीं ना कहीं आपको लाभ होगा। बात सिंह की कर लेते हैं। सिंह के जातकों के लिए मंगल का यह जो गोचर है आपकी राशि से लाभ में होने जा रहा है, mithun rashi में। अब देखा जाए तो यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ है आपके लिए। अब देखिए, मंगल आपके लिए चतुर्थ यानी सुख और भाग्य के स्वामी बनकर के लाभ में गोचर करेंगे। ये समय जो है आपके माता के स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं परेशानी लेकर के आएगा। आप जानते हैं मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं, तो मंगल आपकी राशि से लाभ भाव यानी ग्यारहवें में गोचर करते हुए आपके धन भाव को देखेंगे, दूसरे भाव को। मंगल की दृष्टि आपके संतान भाव पर होगी और मंगल की दृष्टि आपके षष्ठ भाव पर होगी। तो धन और षष्ठ पर मंगल की दृष्टि का तो जबरदस्त प्रभाव यह है कि आप ऋण से मुक्ति पाना चाहते हैं तो ये मुक्ति आपको मिल जाएगी। धन का विकास होगा, संचित धन का विकास होगा, अथवा आप चाहें तो संचित धन का सदुपयोग भी कह सकते हैं। मान लिया जाए कि आप ऋण से ही ग्रसित हैं, मुक्ति पाना चाहते थे, परेशान थे, लगातार प्रयत्न के बाद भी आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो मुक्ति मिल जाएगी। तो ये क्या कम है? तो ये समय आपके लिए तो बहुत अच्छा माना जाएगा। अब सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि यह राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं। और आप अगर व्यापारी हैं तो अगर singh rashi के हैं चंद्र राशि, आप साथ साथ अपने नाम राशि के प्रभाव को भी जरूर सुनिएगा। बीते दिनों मैंने बताया था कि व्यापार पर विशेष प्रभाव आपके नाम राशि का होता है। अब देखिए, ग्यारहवें भाव से मंगल का जो संबंध बना है, यूं समझ लीजिए कि आपकी जिंदगी में जितने भी महत्वपूर्ण बदलाव हो सकते हैं उन महत्वपूर्ण बदलावों के लिए है। सामाजिक जो दायरा है, वित्तीय लाभ, भविष्य को लेकर के आपकी कोई योजना है, सब ये मंगल प्रभावित करेंगे और हर जगह आपके लिए ऊर्जा ही ऊर्जा दिखाई पड़ रही है। सामाजिक गतिविधियों में, नेटवर्किंग से जुड़े कामों में आपका विशेष योगदान होगा, विशेष आपको लाभ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में आपका प्रयास आपको हर तरह से सफलता दिलाने वाला है। आपके नेतृत्व की सराहना चहुंओर होगी। प्रमोशन, वेतन वृद्धि, हर तरह के अवसर मिलेंगे। सामाजिक रूप से तो जैसे यह गोचर आपके लिए बहुत बढ़िया है।
विशेष करके मार्केटिंग फील्ड से जुड़े बंदों के लिए तो यह समय जैसे किसी वरदान से कम नहीं है। एक और बात, आप नौकरी पेशा हैं पर कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, जरूर करिए, लाभ होगा। व्यापार में नई योजनाएं बनेंगी, साझेदारी से में काम करते हैं तो वहां भी लाभ होगा। नए समझौतों पर दस्तखत इत्यादि करने के लिए बहुत बढ़िया है समय। निवेश आपके लिए हर तरह से लाभकारी सिद्ध होने वाला है। यूं समझ लें आप कि यह गोचर आपके लिए विशेष भाग्य की स्थिति उत्पन्न करेगा। भाग्य का जो प्रभाव है वो आपको मिलने जा रहा है और इसका जितना हो सके आपको फायदा उठाना चाहिए। वहीं यदि हम बात यदि विद्यार्थियों की कर लें तो शिक्षा के लिए बेहद अनुकूल समय है। किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, मेडिकल फील्ड के विद्यार्थी हैं, लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं, यह समय बहुत अच्छा है। किसी तरह की सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, यूं समझ लीजिए आपकी बौद्धिक क्षमता में वृद्धि होगी। और छोटी कक्षा के विद्यार्थी हैं तो आपकी बौद्धिक क्षमता का क्षमता की सराहना होगी आपके शिक्षकों के द्वारा। उच्च शिक्षा जो प्राप्त कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत शानदार अवसर है ये। दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध सब कुछ ठीक है। थोड़ी बहुत परेशानी किनको है तो जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें थोड़ी सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि सूर्य के समान मंगल भी गर्भपात में सहयोगी होते हैं, तो आपको जरूर सावधानी बरतनी होगी। डॉक्टर के पास जाना, चेकअप वगैरह कराना। बाकी प्रेम संबंध में तो समझ लीजिए कि रिश्ते में और गहराई आएगी और मजबूती आएगी। प्रेम संबंध में खुशियां, रोमांस आपका बढ़ेगा। तो यहां पर अगर बात संबंध की करें तो सब कुछ ठीक है, स्वास्थ्य भी आपका सामान्यतः ठीक है, पर हाँ हाँ अपने वजन पर ध्यान रखना होगा, खान पान पर नियंत्रण रखना होगा, नियमित व्यायाम, स्वस्थ रहने के लिए जो भी ऐसे आहार हैं जिनसे आपका स्वास्थ्य ठीक होता हो उनको आप अगर खाते हैं तो फैट पर भी नियंत्रण होगा, स्वास्थ्य भी आपका ठीक रहेगा। कुल मिलाकर के देखें तो सिंह के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर को मैं हर तरह से मंगलकारी मानता हूं। यह गोचर कहीं से भी आपको कोई नुकसान देने वाला नहीं है। इस गोचर से केवल और केवल आपको लाभ ही प्राप्त होने वाला है। और ज्यादा इस गोचर का आपको फायदा लेना है तो हनुमान जी के मंदिर में जाइए, हनुमान जी का दर्शन करिए, हनुमान जी को लाल पुष्प की माला अर्पित करिए, इससे और ज्यादा आपको फायदा मिलेगा। और बात यदि हम कन्या की कर लें तो कन्या के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर दशम में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो दिग्बली मंगल, लेकिन यहां ध्यान भी रखना है मंगल कैसे हैं। तो आपके लिए मंगल आपके तीसरे और आठवें के स्वामी होकर के दशम में गोचर कर रहे हैं। अष्टम पति का जाकर के या द्वादश पति का जाकर के दशम में या दशम पति का जाकर के द्वादश या अष्टम में होना ये दिवालिया योग बनता है। परंतु यहां गौर करिए तो मंगल मिथुन, mithun rashi में जो उनकी शत्रु राशि है, मंगल आपके लिए भी शत्रु ग्रह ही है, परंतु हम बात गोचर की कर रहे हैं। गोचर में शत्रु मित्रता से ज्यादा जरूरी है कि ग्रह कहां का स्वामी है, कैसा प्रभाव देने जा रहा है। सबसे पहले जानिए कि यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं। एक और बात कि आप अगर व्यापारी हैं तो आपको अपने नाम राशि वाला राशिफल भी सुन लेना चाहिए। अब आगे मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं, तो मंगल की चौथी दृष्टि कहां पड़ेगी? आपके व्यक्तित्व पर। अब कन्या के जातकों का व्यक्तित्व कैसा होता है? मैनेजमेंट वाला, जो भी करते हैं बहुत सोच विचार करके करते हैं, अब ऊपर से मंगल की दृष्टि पड़ेगी जो ऊर्जा का संचार कर देगा। तो जरा सोच के देखिए कि दोनों का अगर मिश्रण हो जाए तो क्या अद्भुत जोड़ी। सोचा भी और ऊर्जा का भी सही इस्तेमाल किया। क्या होता है कि ऊर्जा का इस्तेमाल कर दिया, बाद में सोचा। यहां सोचेंगे भी और ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करेंगे। पहला। दूसरा, मंगल की दृष्टि चतुर्थ भाव पर, भूमि, भवन, वाहन, इन सभी सुखों में वृद्धि। चौथा भाव समाज का भी है तो सामाजिक दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया होगा। मान सम्मान में वृद्धि। जो लोग राजनीति से जुड़े हुए हैं बहुत बढ़िया है उनके लिए। पंचम भाव पर आठवीं दृष्टि, प्रेम का क्षेत्र है, विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा हो जाएगा यहां पर। कुल मिलाकर के करियर के दृष्टिकोण से अगर हम बात करें तो दिग्बली मंगल बहुत अच्छी स्थिति आपके लिए लाएंगे। सामाजिक स्थिति आपकी मजबूत होगी, चाहे आपका पेशेवर जीवन हो चाहे आपका व्यक्तिगत जीवन, हर जगह बढ़िया होगा, चाहे वो घर का नेतृत्व हो या बाहर का। आप अपनी भूमिका निभाने में हर जगह सफल होने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में आपके नेतृत्व की, आपके प्रबंधन की, आपकी क्षमताओं की सराहना अवश्य होगी। प्रमोशन मिलेगा, कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी। सरकारी नौकरी करने वालों के लिए तो और बढ़िया, आपके उच्चाधिकारियों से आपको विशेष प्रशंसा प्राप्त होने वाली है। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में स्थिरता आएगी, वृद्धि देखने को मिलेगा। यह सही समय है निर्णय लेने का, कोई बड़ा निर्णय लेने का, कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो करिए, ये बहुत बढ़िया समय है। विद्यार्थियों के लिए कह चुका हूं, शिक्षा के दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया समय है। मेहनत जितना हो सके अधिक से अधिक करिए। शिक्षा के मामले में यह समय बहुत अच्छा है। विशेष करके यदि आप पेशेवर शिक्षक ही हैं, आपका काम ही शिक्षा देना है, तो यह समय और अनुकूल है आपके लिए। प्राइवेट कोचिंग संस्था इत्यादि चलाते हैं, बढ़िया चलने वाला है। दाम्पत्य जीवन में भी सहयोग मिलेगा, आपकी समझदारी का फायदा मिलेगा, जीवन साथी के साथ संबंध और मधुर होगा, प्रेम संबंध में भी विश्वास मिलेगा, बढ़ेगा, प्रेमी का समर्थन आपको प्राप्त होगा, सामंजस्य बढ़ेगा और स्वास्थ्य भी बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। कुल मिलाकर के यह गोचर बहुत बढ़िया है आपके लिए। तनाव नहीं लेना है आपको, तनाव से बचना है। केवल और केवल फोकस करिए और अधिक मेहनत करने पर, और अधिक प्रयत्न करने पर। जितना हो सके प्रयत्न करिए, मेहनत करिए और संतुलित आहार, संतुलित व्यवहार और संतुलित विहार, इससे आपका जीवन, क्योंकि याद रखिए मंगल सेनापति ग्रह है। मंगल शुक्र वाली बात नहीं लाएगा कभी। आप मंगल से केवल और केवल आनंद की अपेक्षा नहीं रख सकते हैं। मंगल है तो इसका मतलब है कि आपको अगर मंगल कराना है अपने जीवन काल में तो बहुत सजग रहना होगा, सचेत रहना होगा। और यूं समझ लीजिए कि गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी ब्रह्मचर्य पूर्ण पालन, अब ब्रह्मचर्य पूर्ण पालन का यहां अर्थ दूसरा है, ईमानदारी के साथ, समय के साथ आगे बढ़ना, अपने काम को वक्त पर पूरा करना, लिए गए संकल्प को पूरा करने के लिए जितना हो सके प्रयत्न करना है। हनुमान जी के मंदिर में नारियल, जलदार और मिठाई जाकर के दान कराइए, अर्पित कराइए, और ज्यादा यह गोचर आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। तो प्रिय दर्शकों, आज चर्चा मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या, इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर को बृहद रूप से हमने जाना। अब बाकी की जो छह राशियां हैं, यानी tula, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर कितना मंगलकारी है, इसकी चर्चा लेकर के मैं कल आप सबके सम्मुख उपस्थित होऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।